नमस्कार बच्चों। जी हाँ, हम अगले चैप्टर के रिवीजन डीपीपी के डिस्कशन के लिए आपके साथ हैं। आप सबको पता है function आईटीएफ जो है वो हमारा अगला सेगमेंट है जिसका हाँ डीपीपीज आपको शेयर कर दिया गया था और अब उसके डिस्कशन के लिए हम साथ में हैं। पहली डीपीपी जो हमारे सामने है वो function की है और आप सबने इसमें देखा होगा कि जेई ने किस तरह के क्वेश्चंस पूछे हैं और उम्मीद करते हैं कि आपने चीज़ों को समझा भी है और इन क्वेश्चन के थ्रू, जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि क्वेश्चन का सोल्यूशन नहीं देखना है, उसमें कॉन्सेप्ट क्या यूज हो रहा है और उस कॉन्सेप्ट को आगे किस तरह से चेंज किया जा सकता है, क्वेश्चन में कैसे उसने चेंज किया है, इन चीज़ों को समझना है। यानी कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्चुअली जो है वो डीपीपीज आपको अटेम्प्ट करनी है, कॉन्सेप्चुअली आपको क्वेश्चंस करने हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैं आपसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट करता हाँ, कर रहा हूं कि हमारे इस टाइम सेवर पार्ट टू में जो डीपीपीज मिल रही हैं उनके सोल्यूशन पर गौर ना करें, उनको कॉन्सेप्चुअली सीखने की कोशिश करें। हंड्रेड परसेंट आप जेईई मेंस के एग्जाम में इन डीपीपीज के थ्रू बहुत बढ़िया स्कोर कर सकते हैं और इतना ही नहीं, आपको जेई एडवांस में भी इसका अच्छा खासा माइलेज मिलने वाला है। तो उम्मीद करते हैं जो बात मैं बार बार कहता रहा हूं वो आप समझ भी रहे हैं और मतलब कहने की जरूरत ही नहीं है कि समझ ही रहे होंगे, ऑब्वियस सी बात है, और फील भी किया होगा, अनुभव भी किया होगा आपने पिछले दोनों अटेम्प्ट में। अनफॉर्चुनेटली हाँ ये वाला अटेम्प्ट जो है वो हमारा पोस्टपोन हो गया है तो हमारे पास, लेकिन हाँ इसे अनफॉर्चुनेटली मैं वैसे ही कह रहा हूँ, लेकिन यदि हाँ जिन लोगों की तैयारी पूरी नहीं थी, यदि हाँ तैयारी उस लेवल की नहीं थी, उन लोगों के हिसाब से ये फॉर्चुनेट भी हो सकता है। जी हाँ, कभी भी फॉर्चुनेट या अनफॉर्चुनेट जैसी चीज जो है वो ऊपर वाला नहीं देता है, ईश्वर नहीं देता है, वो हमें खुद बनानी होती है। जी हाँ, हम कई अवसर को जो है, कई ऐसे मौके हैं जो लोगों के लिए हाँ अनफॉर्चुनेट हो सकते हैं, बट हम उसे अपना एक फॉर्चून बना सकते हैं। जी हाँ मेरे बच्चे, इस समय को यदि आप जो आपको एक एडिशनल टाइम यहाँ मिला है इसको यदि सही तरह से यूटिलाइज करेंगे तो आप इस समय का एक बड़ा माइलेज लेके निकल सकते हैं। जी हाँ, और यदि समय में पैनिक में रहेंगे और वही सो चीजें सोचते रहेंगे कि पिछले साल भी ऐसा ही कुछ हुआ था और ये वो वो ये कब होगा, कैसे होगा, पेपर का लेवल इस बार और ज्यादा हो जाएगा, ये सारी बातों में उलझे रहेंगे तो निश्चित है पेपर बहुत आसान भी आ जाए तो भी आप कुछ नहीं कर पाएंगे। और यदि आप इस समय को यूटिलाइज कर रहे हैं तो पेपर कितना ही टफ क्यों ना आ जाए, आप कंपटीशन में ना सिर्फ बने रहेंगे, आप उस पर जीत भी हासिल कर सकते हैं। जी हाँ बच्चे, तो ये सोच जो है ये हमें रखनी होगी। और मैं समझता हूं कि अब जो हुआ है इस साल का घटनाक्रम ये उतना अनिश्चित नहीं है जितना पिछले साल था।
सिचुएशन बाहर हो सकता है पिछले साल से ज्यादा खराब हो, लेकिन आप लोगों का और हमारा जो डिस्कशन जिस मुद्दे पर हो रहा है उस मुद्दे को लेके बात की जाए, उस पॉइंट को लेके बात की जाए, तो हम अनिश्चितता के माहौल में नहीं हैं। ये अनुभव हम पिछले साल कर चुके हैं और पिछले साल के अनुभव से हम काफी कुछ सीख भी गए हैं। तो मैं आपसे, मैंने हाँ एक लाइव सेशन लिया भी था, उसमें शेयर भी की थी बातें, आपको कही भी थी कि पिछले साल जो कुछ हुआ वो एकदम से नया था लोगों के लिए, लेकिन इस साल जो हो रहा है वैसा का वैसा पिछले साल हो चुका है। तो उस अनुभव से आप यहाँ पर एक बड़ा माइलेज लेके निकल सकते हैं, बस सोचना आप ही को है। चलिए बच्चे शुरू करते हैं डिस्कशन। तो पहला क्वेश्चन मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, कंपोजिट function जैसा कुछ है कि f1 दिया है, f2 दिया है, f3 दिया है, with three given functions. If a function jx satisfies f2 o j, हाँ o f2 f3 के इक्वल है, तो jx क्या है वो हमसे ये पूछ रहा है। तो कोई नहीं, हम बहुत आसानी से इसको निकाल सकते हैं। इसके दो तीन तरीके हैं और आपने निकाल भी लिया होगा। एक तो जो इसने दिया हुआ है सीधा इसी पे गौर कर लें। इस पे क्या गौर कर लें कि एक्चुअली इसने f2 of j of f2 of j of fx दिया है। जी हाँ, इसने हमें f2 of j of f1x दिया हुआ है, दिया है जी हाँ। तो इससे f2 किसके इक्वल है, f2 1 माइनस एक्स के इक्वल है, तो ये actually 1 minus j of f1x हो गया। बिल्कुल इसमें कोई डाउट ही नहीं है। ये और देखें तो 1 minus j of f1x क्या दिया हुआ है, 1 अपॉन एक्स दिया हुआ है, तो वो हो गया। जी हाँ, और ये वैल्यू किसके इक्वल उसने दी हुई है, ये वैल्यू उसने एफ थ्री एक्स यानी 1 अपॉन 1 माइनस एक्स के इक्वल दी हुई है। तो मैं समझता हूं आप यहां से बहुत आसानी से देख पा रहे हैं कि j of 1 upon x जो है वो 1 माइनस 1 माइनस एक्स आ गया। खत्म क्वेश्चन। अब यहां से j of 1 upon x आपके पास आ गया, जे एक्स आ गया, एक तरीका। दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि ये आसान आसान से function है, इनके इनवर्स बहुत आसानी से निकाले जा सकते हैं। एफ टू का इनवर्स लेने दोनों तरफ, यहां से एफ टू गायब हो गया, यहाँ जे एफ वन एक्स आ गया और यहां आपके पास आ गया, और जे एफ वन एक्स में आपको पता है कि जे वन अपॉन एक्स आपके पास आ गया, जे वन अपॉन एक्स आपके पास आ गया, तो जे ऑफ एक्स तो आपके पास आ ही जाएगा। चलिए, तो आपने निकाल लिया होगा। सेकंड वाले क्वेश्चन की बात करें तो if the fractional part of this is k by 15 then k is equals to k by 15, तो then k is equals to उसने पूछा होगा, ऑब्वियस सी बात है कि then k is equal to, तो बच्चे यहाँ पे कुछ नहीं करना है, टू पावर फोर जीरो थ्री, ये बाइनोमियल का, और मैंने जब आपको याद कीजिए पहले और दूसरे अटेम्प्ट के बीच में, जेईई मेंस के पहले दूसरे अटेम्प्ट के बीच में मैंने आपको बाइनोमियल, पीएनसी, प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छे से रिवाइज करवा दिया था। तो वहां ऐसे क्वेश्चन आपको समझाए भी थे कि मेरे बच्चे इसको आप क्या कर सकते हैं, 15 जो है मुझे देख, मुझे क्या करना है, ये देखना है कि 15 से डिवाइड करने के बाद क्या फ्रैक्शनल पार्ट बच रहा है।
यानी कहीं ना कहीं इस नंबर को मुझे 15 लैम्डा प्लस कुछ हाँ के लेना है, के बाय फिफ्टीन, ऐसा ही है ना, इस फॉर्म में लाना है। तभी तो कह रहा है कि फ्रैक्शनल पार्ट के बाय फिफ्टीन है, तो ये कुछ ऐसे लाना है, यानी देखना है मुझे कि ये टू पावर फोर जीरो थ्री में से फिफ्टीन का मल्टीपल हटा दो, जो बाकी बचता है वही तो फ्रैक्शनल पार्ट होगा, उसी को फिफ्टीन से डिवाइड करने पे फ्रैक्शनल पार्ट आ जाएगा। तो मेरे बच्चे कुछ नहीं, बहुत आसान हो गया है, आपको कुछ नहीं करना है, इसको 16 में कन्वर्ट करना है। 16 में कन्वर्ट करना है तो 4 के मल्टीपल की फॉर्म में लेना है, तो 8 टाइम्स ऑफ यहाँ पे 16 टू द पावर 100, देखो आप यही बन गया। अब 16 को 15 माइनस वन लेके बाइनोमियल एक्सपांशन लगा दे, बाइनोमियल एक्सपांशन लगा दें और 15 का मल्टीपल अलग कर दें, आपके पास बहुत आसानी से रिमाइंडर आ जाएगा। रिमाइंडर आ जाएगा तो फिर आसानी से आप फ्रैक्शनल पार्ट मेरे हिसाब से बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। एक्चुअली यही तो करना है ना भाई, इसको 15 से डिवाइड मारेंगे तो जो 15 का यहाँ मल्टीपल रहेगा वो तो इंटीजर बना देगा, यानी कहीं ना कहीं इसको हमें कैसे लिखना है, जैसा मैंने कहा 15 लैम्डा प्लस के की फॉर्म में लिखना है, ठीक, 15 लैम्डा, 15 लैम्डा प्लस के की फॉर्म में लिखना है। जब 15 से डिवाइड मारेंगे तो ये तो इंटीग्रल पार्ट आ जाएगा, के बाय फिफ्टीन हमारा फ्रैक्शनल पार्ट आ जाएगा। यानी बस अब हमें इसे इतना सा आपको ज्ञान दिया है मैंने और आप बहुत आसानी से कर जाएंगे। आप देखो ये 15 माइनस वन, fifteen plus one, sorry fifteen plus one हम लिखेंगे और इसके बाद क्या होने वाला है आपको पता है, पहले से लेके सेकंड लास्ट टर्म तक तो 15 दिखेगा दिखेगा, 15 का मल्टीपल, तो यानी ये हो जाएगा something like 15 alpha plus last term क्या होगा, लास्ट टर्म तो 1 होगा, ये होगा, तो 8 बाई फिफ्टीन मुझे दिख रहा है, के की वैल्यू मुझे 8 दिख रही है, मेरे पास ये आंसर आ जाता है, बहुत आसान। चलिए फिर इसी तरह से थर्ड, थर्ड में कहता है कि एक सेट उसने डिफाइन किया है जिसमें x कोई भी रियल नंबर है, बस x एक पॉजिटिव इंटीजर नहीं है। फिर कहता है f एक function a से लेके r डिफाइन किया हुआ है, j हाँ, और j of x is equal to this, then f is, ये एक्चुअली यहां पर इसे f ही कर ले, ठीक है, f of x is equal to two x upon x minus one. फिर कहता है कि f कैसा function है, कोई दिक्कत नहीं, आई थिंक मुझे तो नहीं लगता कोई प्रॉब्लम यहाँ पे दिख रही है। थर्ड वाले में ये लीनियर बाय लीनियर हमेशा कैसा function होता है, लीनियर बाय लीनियर आप हमेशा ध्यान दीजिए ये वन वन function होता है। मैंने आपको बताया कितनी बार कि लीनियर बाय लीनियर का डेरिवेटिव या तो हमेशा नेगेटिव आएगा या हमेशा पॉजिटिव आएगा। एक्चुअली इसका derivative constant upon x minus one का होल स्क्वायर आएगा। वो कांस्टेंट जो ऊपर है वो पॉजिटिव के केस में इंक्रीजिंग हो जाएगा, नेगेटिव के केस में डिक्रीजिंग हो जाएगा। अल्टीमेटली लीनियर बाय लीनियर होता हमेशा वन वन function है। अब ये वन वन है तो भैया क्लियर है कि मैनी मैनी वन जैसी सिचुएशन तो यहाँ हो ही नहीं सकती। इसका मतलब ये तो कंफर्म है कि वन वन है तो इंजेक्टिव तो है ही सही। अब बात सिर्फ क्या रह गई, हमें सर्जेक्टिविटी चेक करनी है कि इनटू है ऑन टू है क्या। अब यहां पर कोडोमेन उसने आर दिया है, लेकिन ए के अंदर वो कहता है इंटीजर्स नहीं है। कौन से? पॉजिटिव इंटीजर्स। ए के अंदर पॉजिटिव इंटीजर नहीं है, यानी एक्स को पॉजिटिव इंटीजर आप नहीं देंगे। अब एक्स को यदि पॉजिटिव इंटीजर नहीं देंगे मेरे बच्चे तो बहुत सारी वैल्यूज हैं जो आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि function वन वन है। X is equals to two पर जो मिलना था वो किसी और पे मिलेगा नहीं वन वन की वजह से, तो x is equals to two वाली वैल्यू तो रेंज में होगी नहीं, x इक्वल्स टू थ्री वाली वैल्यू रेंज में नहीं होगी, फाइव वाली नहीं होगी। इसका मतलब क्लियर है, रेंज आर हो ही नहीं सकती, बस खत्म। मैनी वन नहीं है, वन वन है, और इसी तरह से ऑन टू नहीं है, इन टू है। क्लियर? तो आप निकाल देंगे। फोर्थ वाला जो है वो आपको दिख रहा है, फोर्थ वाले में क्या करेंगे? कुछ नहीं। फोर्थ भी बहुत आसानी से आप चेक कर सकते हैं। फोर्थ में क्या है, कहता है एफ एन जो है वो n plus one by two है जब एन ऑड है, एफ एन है एन बाई टू जब एन इवन है, ठीक। फिर जी एन ये माइनस वन, जी एन कहता है n minus minus one raise to power n, then fog is. अब देखो मेरे बच्चे, फॉग एक्चुअली क्या है, एफ ऑफ जी एक्स, यानी एफ को आप जी दोगे। अब जी में क्या हो रहा है, यदि एन इवन लेते हो तो ये आपके पास minus one raise to power even, ये वन बन जाएगा, तो एन माइनस वन यानी इवन माइनस वन ऑड, यानी एन इवन के केस में जी आपको ऑड नंबर देगा और ऑड के केस में इवन देगा। तो इसका मतलब जी जो है वो आपको इवन और ऑड नंबर देने वाला है। अब इवन ऑड में हो क्या रहा है, जब आप यहाँ ऑड रख रहे हो मेरे बच्चे तो ये डेफिनेशन लग रही है, ये डेफिनेशन लग रही है n plus one by two, n odd है तो एन प्लस वन इवन होगा, इवन बाय टू से आपको क्या नंबर मिलेंगे, इवन बाय टू से आपको सारे के सारे नेचुरल नंबर्स मिल जाएंगे, सारे के सारे इंटीजर्स नेचुरल नंबर मिलेंगे। देखो आप इवन बाय टू से कैसे, मान लीजिए यहां पर अब आप देखो एन को आपने वन लिया तो वन प्लस वन बाई टू आपको वन मिल गया, एन को आपने थ्री लिया, फोर, हाँ three plus one four by two आपको टू मिल गया, यानी वन टू थ्री फोर सारे के सारे मिलेंगे। यहां जब एन इवन होगा तो इवन बाई टू करोगे, इवन बाई टू के केस में भी सारे के सारे मिलेंगे। देखो आप इवन बाई टू में आपको टू बाई टू मिलेगा, वन मिलेगा, यानी यहां से भी आपको वन टू थ्री फोर सब मिलना है, यहां से भी वन टू थ्री फोर सब मिलना है। मैनी वन हो गया function, मैनी वन हो गया, और सारे के सारे नेचुरल नंबर मिलेंगे, इसका मतलब सर्जेक्टिव हो गया, ऑन टू हो गया, खत्म हो गया क्वेश्चन। इसी तरह से अगला R to R will defined fx is equals to x upon 1 plus x square, then range of f is, इसकी रेंज निकालनी है। ऐसा क्वेश्चन तो बताने का कोई मतलब ही नहीं है, आप f को 1 upon x plus 1 upon x लिख के रेंज निकाल दो। ये आपको पता है माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू और हाँ टू से लेके इन्फिनिटी रेसिप्रोकल करोगे तो आपके पास माइनस हाफ से जीरो और हाफ से हाँ क्या कहते हैं हाँ इन जीरो आ जाएगा, माइनस हाफ से जीरो, जीरो से हाफ आ जाएगा, और बीच में जीरो ये होगा x इक्वल्स टू जीरो पे, तो दिख रहा है मुझे तो रेंज यहाँ साफ साफ दिख रही है, ये आ जाएगी माइनस हाफ से लेके प्लस हाफ।
सीधा सीधा। फिर सिक्स वाले क्वेश्चन की बात करें, सिक्स वाले क्वेश्चन में एज सच कुछ विशेष नहीं है। देखिए यहाँ पे दिया है एफ एक्स दिया है L N one minus x upon one हाँ प्लस एक्स और f of two x upon one plus x square. भैया बिल्कुल लगता नहीं है कि इस क्वेश्चन में कुछ बताने लायक है, फिर भी यदि आप हाँ ज्यादा ही जिद करते हैं तो थोड़ा सा लिख देते हैं। हाँ, हाँ उम्मीद करता हूँ वैसे सबने कर लिया है। L N of two x upon x square upon one plus x square, देखिए ये हमें निकालना है एल एन ऑफ। देखिए एक्चुअली निकालना क्या है, हमारे पास एफ एक्स ये है, f of two x upon one plus x square, तो एक्स की जगह two x upon one plus x square लिखना है, तो one minus two x upon one plus x square upon one plus two x upon one plus x square. Simplify किया तो ये बन गया आपके पास वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, एल एन तो बाहर है ही सही, यहाँ क्या बन गया वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर। अब आप देखोगे तो ये टू जो पावर का है बाहर आ जाएगा और आपके पास क्या आ जाएगा two L N one minus x upon one plus x और two L N one minus x upon one plus x two f x दिख रहा है साफ साफ। सेवन क्वेश्चन की बात की जाए, a power x be written as f1x plus f2x, where f1x is an even function and f2x is an odd function. यानी एक function को एक इवन और एक ऑड function के सम की फॉर्म में लिखना है। आप सबको बहुत अच्छे से बताया है क्लास में कि किसी भी function fx को एक इवन और एक ऑड function के सम की फॉर्म में ऐसे लिखा जा सकता है। ये रहा, यदि आप देखोगे तो यहां पर जो पहला वाला पार्ट ये है ये इवन है और ये जो दूसरा पार्ट है ये ऑड है। आप देखो मैंने कुछ नहीं किया, एफ एक्स को हाँ, f x by two, f x by two दो हिस्सों में तोड़ दिया और f minus x by two add कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब ये जो पेयर बना दिया इसमें ये वाला इवन पेयर है और ये वाला ऑड पेयर है। आप आसानी से यहाँ ये वाला इवन function है, ये वाला ऑड function है, और यहाँ से आप आसानी से a power x f x है तो इवन वाले की जो बात कर रहा है एफ वन की, तो इवन वाला क्या दिखेगा a power x plus a power minus x upon two. जी हाँ, ये जो एफ वन है ये एफ वन यहाँ पे क्या बन जाता है a power x plus a power minus x by two. खत्म हो गया जी क्वेश्चन। अब आगे तो आप कर ही दोगे। फिर इसके बाद यदि हम बात करें यहाँ पर हमारे अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन जो है वो है एट्थ वाला। एट्थ वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। एट्थ वाला क्वेश्चन क्या कहता है कि R one minus one defined is this is surjective then A is equals to. देखिए क्या कहता है, डोमेन है कि उसमें आपने वन और माइनस वन बाहर किए हैं, A defined is then A is equals to, surjective बोला है, सर्जेक्टिव बोला है यानी कोडोमेन और रेंज आपस में इक्वल होंगे। तो एक तरह से आपसे क्या पूछा गया है, इस function की रेंज पूछी गई है, और रेंज निकालना मुझे लगता है कि कोई बहुत बड़े हाँ क्या कहते हैं काम है, बहादुरी का काम तो है नहीं कुछ भी रेंज निकालना। यहाँ पे ये जो x square upon one minus x square है इसको बहुत आसानी से ऐसे लिख लो, ये रेंज निकल गई बहुत ही आसानी, सबसे आसान तरीका ये। यहाँ पर आप में से काफी लोगों ने क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकाला होगा, मैं कह रहा हूँ देखो उससे भी आसान तरीका है। यहाँ पे आपके one upon one minus x square minus one आ गया।
अब एक, हाँ, माइनस एक्स स्क्वायर की रेंज माइनस इन्फिनिटी से जीरो, उसमें आपने वन ऐड किया तो आपको दिख रहा है माइनस इन्फिनिटी से वन, माइनस इन्फिनिटी से वन का रेसिप्रोकल लेंगे तो आपको पता है माइनस इन्फिनिटी से जीरो वाले केस में तो आपके पास क्या आ जाएगा, जीरो से लेके माइनस इन्फिनिटी आ जाएगा, और जीरो से लेके वन वाले केस में आपके पास आ जाएगा वन से लेके इन्फिनिटी। रेसिप्रोकल लेके आप आसानी से आंसर कर सकते हैं, तो रेंज आ जाएगी मेरे हिसाब से, कोई बड़ा काम नहीं है। ठीक है, समझ में नहीं आया भाई काफी लोगों की, मेरे को लगता है कि माइनस एक्स स्क्वायर कहाँ से कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटी से लेके जीरो, इसमें वन ऐड कर दोगे तो क्या होगा, बस यहाँ वन आ जाएगा, आएगा नहीं आएगा। इसका रेसिप्रोकल लेना है तो रेसिप्रोकल नेगेटिव पार्ट का अलग से आएगा, पॉजिटिव का अलग से आएगा। नेगेटिव है माइनस इन्फिनिटी से जीरो, इसका रेसिप्रोकल लोगे तो आपके पास माइनस इन्फिनिटी से जीरो का रेसिप्रोकल आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से लेके जीरो, जी हाँ। और जीरो से वन का रेसिप्रोकल आपके पास क्या आ जाएगा, वन से लेके इन्फिनिटी आ जाएगा। इसमें से अब वन माइनस करना है, आपके पास रेंज आ गई। चलिए, तो ये हो गया हमारा एट्थ क्वेश्चन। बढ़ते हैं अब आगे के क्वेश्चंस की तरफ। तो नाइन्थ क्वेश्चन जो हमारा है वो ये रहा, F of a plus k is equals to this where the function f of x plus y is equals to fx fy। देखिए नाइन्थ क्वेश्चन में f of x plus y is equals to fx into fy, ये किस केस में हो सकता है? मुझे तो लगता है साफ साफ कि ये कहीं ना कहीं कोई एक्सपोनेंशियल function है। A power x plus y जो है वो a power x into a power y के इक्वल होता है, और यहां पर उसने इसीलिए f1 की वैल्यू टू दे दी है। तो मुझे तो लगता है साफ साफ कि भैया fx जो है वो टू पावर x बन गया। खत्म हो गया क्वेश्चन। अब आप कर लो सॉल्व। ये जो बन रही है ये आपके पास क्या बन जाएगी, एक इनफाइनाइट जीपी बन जाए, सॉरी हाँ वन से लेकर टेन तक टर्म जो है उसकी जीपी बन जाएगी। आसानी से आप जो है जीपी का सम निकाल लो। Tenth question, the domain of the function. इस function का डोमेन आपको बता, हाँ, बताने की जरूरत ही नहीं है, इसको पॉजिटिव बनाना है तो x into x square minus one greater than zero, तो क्रिटिकल पॉइंट आपके पास माइनस वन जीरो वन आ गए, आप निकाल लेंगे कहाँ पॉजिटिव कहाँ negative. One upon four minus x square में कोई परेशानी नहीं है, बस नीचे, बस नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, तो प्लस माइनस टू गायब करने हैं, वो आप, आप हाँ ने निकाल भी लिया होगा। इलेवेंथ की बात करें तो x square, x belongs to R, A is subset of R, g of A is equals to x belongs to R, fx belongs to A, ठीक है। If S is zero to four then which one of the following statement is not true? देखिए ये जो क्वेश्चन है टोटली सेट थ्योरी का क्वेश्चन है, इसमें कुछ और बड़ा काम नहीं है। तो सेट थ्योरी का क्वेश्चन क्यों है? कुछ नहीं है, देखो बहुत आसान है, आपने समझ भी लिया होगा। सेट थ्योरी भी ऐसी विशेष वाली नहीं है, मतलब बहुत ही आसान है। कहता है ए सबसेट है आर का, एफ एक्स एक function है जहां एक्स आप रियल नंबर दे रहे हो, और जी ऑफ ए जो है अब जी ऑफ ए के लिए बोल रहा है कि g of a is x belongs to R और f x belongs to A, तो इसका मतलब क्या कह रहा है कि यहाँ एक्चुअली आपने ए रखा है यानी एफ एक्स रखा है, क्योंकि एफ एक्स ए को बिलोंग कर रहा है। तो ये जी एफ एक्स की बात कर रहा है, जी एफ एक्स की बात कर रहा है तो जी एफ एक्स में जो एक्स वैल्यूज हैं वो आर, हाँ उसमें आप एक्स रियल नंबर से देते हैं। अब जी एफ एक्स का मतलब आप एक तरह से जी ऑफ एक्स स्क्वायर की बात कर रहे हैं। अब जी ऑफ एक्स स्क्वायर में वो कह रहा है कि सेट एस जो है वो जीरो से फोर है। जी हाँ, सेट एस जीरो से फोर है, यही सेट एस है एक्चुअली, इसने इसी को सेट एस डिफाइन किया हुआ है। तो जीरो से फोर तो अब आपको दिख रहा है कि यहाँ पर आप एक्स जो है वो माइनस टू से लेके टू तक ले सकते हैं, तभी तो जीरो से फोर आएगा। आसानी से आप सारी चीजें चेक कर सकते हो कि एफ जी एक्स और एस एफ जी, हाँ जी एफ एक्स और हाँ एस ये जो है आपस में कैसे हैं, बहुत आसानी से चेक हो जाएगा। ट्वेल्थ आपने कर भी लिया होगा। ट्वेल्थ वाले क्वेश्चन की बात करें, ट्वेल्थ वाला बताओ, ट्वेल्थ वाला। अच्छा भाई हाँ, मैं ऑब्वियस सी बात है कि सारे क्वेश्चन एक एक करके सॉल्व करके नहीं बता सकते हैं। यदि हाँ सॉल्व करके बताएं तो फिर मैं दस से पंद्रह क्वेश्चन दूं आपको, हाँ तब तो फिर भी हम जो है सारे क्वेश्चन सॉल्व करके बता सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन का नंबर यदि ज़्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है मुझे हिंट दे के छोड़ना है। मैं सारे सॉल्यूशन भी दे दूंगा तो उसका फायदा नहीं होगा। फायदा कब होगा, जब आप सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको हिंट दे के छोड़ता हूँ। फिर भी यदि कोई क्वेश्चन नहीं होता है तो आप ग्रुप में उसे पोस्ट करें, आपको उसका पूरा सोल्यूशन भी मिल जाएगा यदि चाहिए तो, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर ट्वेल्थ वाला, ट्वेल्थ वाले में फिर देखो ये एल एन साइन एक्स दिया हुआ है, sine inverse e power minus x, alpha is a positive real number, a बोला है एफ ऑफ जी का डेरिवेटिव है अल्फा पर और बी जो है वो एफ ऑफ जी है अल्फा पर, ठीक है। तो उसने एक तरह से आपसे ए अल्फा बी का रिलेशन पूछा है। तो आई थिंक मुझे लगता है कोई ऐसा बड़ा काम यहाँ पर है, यहाँ भी आपको एक्चुअली फॉग एक्स निकालना है। तो एफ ऑफ जी एक्स मेरे बच्चे यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिएगा एक्स यदि ग्रेटर देन इक्वल्स टू जीरो है तो ई पावर माइनस एक्स जो है वो कहां से कहां तक चलेगा। देखो x यदि greater than equals to zero है तो minus x less than equals to zero है, तो ई पावर माइनस इन्फिनिटी से ई पावर जीरो यानी जीरो से वन चल रहा है। तो ये जो वैल्यू है ये जीरो से वन है, ये जीरो से वन साइन इनवर्स के अंदर जो वैल्यू रखी हुई है वो आपने साइन को दी हुई है, क्योंकि अब आप एफ को देंगे ये जी तो क्या बनेगा, ये ये एक्चुअली बन जाएगा L N of sine of sine inverse e power minus x. खेल खत्म, ये साइन इनवर्स कैंसिल, आपके पास क्या आ गया L N e power minus x, उसमें भी माइनस एक्स आ गया, आ गया आपके पास क्या बचा माइनस एक्स। तो अब आसानी से आप देख पा रहे हैं डेरिवेटिव भी निकाल लोगे, सारी चीजें निकाल लोगे कि डेरिवेटिव क्या होगा अल्फा पर, और function की वैल्यू अल्फा पर क्या होगी, उसके बाद आप चेक कर लो कौन सा हाँ वाला रिलेशन सही है, इसमें भी कोई बड़ा काम नहीं है। एट तो बताने का बनता ही नहीं है, उसने आपको एफ एक्स दे दिया है, जी एक्स दे दिया है, एच एक्स दे दिया है और आपसे बोला है कि h of f of g x जो है उसकी वैल्यू निकालनी है पाई बाय थ्री पर। तो क्या करोगे, पहले जी पाई बाय थ्री निकाल लो, फिर वहां से जो वैल्यू आए वो एफ को दे दो, फिर वहां से जो वैल्यू आए वो एच को दे दो, आपको वैल्यू मिल जाएगी। ये भी हाँ, काम ऐसा नहीं है। फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ में ये प्लस फाइव होगा आई थिंक, जितना मुझे याद आ रहा है। तो देखिए four x square minus ten x plus five, then find f of five by four, five by four. उसने हमें जी एक्स दिया है और जी एफ एक्स दिया है। ये छोटा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, इसमें हमें यहां से ये अंदाजा लगाना कि आखिर एफ एक्स क्या रहा हो गया। आपने जी को एफ एक्स दिया होगा तो एक्चुअली जी एक्स आपके पास एक्स स्क्वायर हाँ प्लस एक्स माइनस वन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूं इसमें भी कि भाई आप जो यहाँ पे मेरे बच्चे जी एफ एक्स देखोगे तो जी एफ एक्स कुछ ऐसा नहीं होगा कि एफ एक्स का स्क्वायर देखो आप plus f of x minus one, यही होगा ना, बिल्कुल होगा। और ये वैल्यू किसके इक्वल आ रही है, four x square minus ten x plus five. तो मैं एक चीज ये समझ पा रहा हूं कि यार शायद एफ एक्स कोई लीनियर है, वो लीनियर क्योंकि इसने देखो डिग्री नहीं बदलना है, यहाँ पर डिग्री नहीं बदला, यहाँ भी क्वाड्रेटिक आ रहा है, यहाँ भी क्वाड्रेटिक आ रहा है, बस कोफिशिएंट बदला है और उसमें भी एफ एक्स लीनियर होगा तो इस बात की संभावना है कि ऐसा का ऐसा होगा। अब एफ एक्स लीनियर है तो मैंने मान लिया f x a x plus b जैसा कोई है मान लो, तो मुझे ए एक्स प्लस बी यहां रखने से एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का टर्म सिर्फ यहां से मिलेगा और एक्स स्क्वायर का टर्म यहां से मिलेगा और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट मुझे यहां पे फोर दिख रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये टू एक्स है, टू एक्स कोई कांस्टेंट है साथ में। अब कांस्टेंट क्या है उसके लिए क्या कर सकते हैं कि भाई एक्स वाला टर्म मुझे यहां से भी मिलेगा, यहां से भी मिलेगा, तो एक्स वाला टर्म यहां से भी मिलेगा, यहां से मिलेगा, मिल रहा है मुझे माइनस टेन एक्स जबकि यहां प्लस एक्स है, तो मेरा तो काम बन गया कि भाई ये यहां भी तो एक्स का कोफिशिएंट टू एक्स ही रहेगा, टू है, हाँ मतलब यहाँ एक्स वाला टर्म टू एक्स रहेगा, तो दोनों मिलके माइनस टेन बना रहे हैं, प्लस टू यहाँ है तो यहाँ माइनस ट्वेल्व आना चाहिए। लीजिए मेरे को तो सब कुछ समझ में ही आ गया कि ये ऐसा है जी। देखो आप ये sorry minus one, two x minus three का और ये माइनस वन, देखो आप फोर एक्स स्क्वायर इधर से minus twelve plus two minus ten, इधर से प्लस फाइव, हाँ प्लस नाइन और माइनस फोर प्लस फाइव, ये आ गया। अब आगे तो आप कर ही दोगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। फिफ्टींथ में इनवर्स निकालना है, तो इनवर्स निकालने वाले क्वेश्चन में भी मुझे नहीं लगता कि कोई हाँ बड़ा काम है, कंपोनेंट रूल डिविडेंड रूल लगाओ या एट हाँ एट पावर टू एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो आपका एफ एक्स एक्चुअली क्या बन जाएगा, eight power four x minus one upon eight power four x plus one बन गया। ये वाई, हाँ वाई के इक्वल है। क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप एट पावर फोर एक्स की वैल्यू वाई के टर्म में, फिर four x log base eight, हाँ बेस एट पर लॉग लेकर आप आसानी से वो सारी चीजें कर सकते हैं। बेस एट पर ही दिया है उसने, साफ साफ आंसर आ गया, देखो निकाल लेंगे आप आई थिंक। या कॉम्पोनेंट और डिविडेंड लगाओ तो भी आपको जो है एट पावर फोर एक्स मिल जाएगा। हाँ लॉग लेना है बेस एट पर, आपके पास x in terms of y आ जाएगा। इनवर्स में यही करते हैं। फिर सिक्सटींथ वाले क्वेश्चन में कहता है x box of x upon x square plus one, then range of f x is, वो कहता है कि x box of x upon x square plus one, जहां x की वैल्यू वन से थ्री है, x belongs to one two three ये दे रहा है। Then range of f x is, भैया रेंज बताओ। अब हमें इसमें साफ दिख रहा है बॉक्स नहीं सारा खेल किया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअली अब यदि हम देखें तो मेरे बच्चे यहाँ पर मुझे वन से लेके थ्री दिया है, तो ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में एफ एक्स है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि box of x upon x plus one upon x, खत्म। आई थिंक मुझे नहीं लगता कि अब कोई बहुत हाँ, बड़ी परेशानी का काम है। यदि x वन से लेके थ्री चल रहा है तो दो ही हिस्से करने, एक बार इसे आप x की वैल्यू वन से लेके टू में ब्रेक कर दें, एक बार x का वैल्यू टू से लेके थ्री में ब्रेक कर दें। जब वन से टू होगा तो इसका बॉक्स कितना हो जाएगा वन, तब आपके पास सीधा सीधा ये वन अपॉन वन, हाँ x plus one upon x बन जाएगा। और जब यहां पर आपके पास हाँ x to से थ्री है तो बॉक्स बन जाएगा टू, तब आपके पास ये two upon x plus one upon x आ जाएगा। अब x यदि वन से टू चल रहा है तो x plus one upon x की रेंज आप निकाल लेंगे बहुत आसानी से। देखिए x plus one upon x का यदि ग्राफ बनाऊं आपको तो आप बहुत आसानी से देख पाओगे कि x plus, हाँ, x plus one upon x ऐसे चलता है। ये x plus one upon x का ग्राफ है, ऐसा ऑड function है। ये वन पर वैल्यू मिनिमम लेता है टू और माइनस वन पर इस साइड का मैक्सिमम वैल्यू लेता है माइनस टू। तो मुझे साफ दिख रहा है कि वन से आगे तो ये इंक्रीजिंग function है x plus one upon x, x plus one upon x increasing है तो one upon x plus one upon x जो है वो डिक्रीजिंग हो जाएगा। तो वन से लेके टू में ये वैल्यू वन पर तो मिनिमम कितनी ले रहा है टू, टू पर कितनी ले रहा है टू प्लस टू फोर, इसका मतलब क्लियर है टू प्लस वन बाई टू, हाँ टू प्लस वन बाई टू तो फाइव बाई टू। तो साफ दिख रहा है कि यहां पर आपके पास ये टू से लेके फाइव बाई टू चलेगा। रेसिप्रोकल कहां से कहां तक चलेगा, टू बाई फाइव से लेके one by two, two by five से लेके वन बाई टू का तो मुझे एक ऑप्शन दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है। इसी तरह से जब यहां पर मेरे बच्चे इसमें इसमें भी यहां function इंक्रीजिंग दिख रहा है x plus one upon x, तो दिख रहा है टू पर मिनिमम वैल्यू आएगी फाइव बाई टू, थ्री पर हाँ मैक्सिमम वैल्यू आएगी three plus one by three यानी टेन बाई थ्री। तो फाइव बाई टू से टेन बाई थ्री इसका रेसिप्रोकल ले लो और फिर टू से मल्टीप्लाई कर दो, रेंज आ गई, बहुत आसान। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो बॉक्स वाले में एक केसेस बना लिया करते हैं नॉर्मली, यही ध्यान रखना है। तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने, find the number of solution of log half mod sin x is equals to 2 minus log half mod cos x। I think इसमें मुझे लगता है कि कोई बड़ा काम है, आप सब समझदार लोग हैं, इसको यहाँ लेके आए तो आपके पास क्या बन गया, आपके पास बन गया log half बेस पर, जी हाँ, क्या mod sin x into cos x, ये बन जाएगा ना, log m plus log n is log mn, और ये किसके इक्वल आ जाएगा, ये 2 के इक्वल। वह हाँ, इसको आप किसमें कन्वर्ट कर देना है, एक्सपोनेंशियल में। तो modulus of sine x into cos x जो है वो हाफ पावर टू यानी वन बाय फोर आ गया, और इसका मतलब कहीं ना कहीं साइन टू एक्स जो है वो वन बाय एट आ जाता है, नहीं sine two x one by two आ गया, sine two x one by two आ गया तो आप सोल्यूशन तो आसानी से निकाल ही देंगे। Sine two x one by two यानी mod sine two x is one by two, mod of sine two x one by two, इसका मतलब क्लियर है कि साइन टू एक्स जो है वो प्लस माइनस हाफ। अब sine two x plus minus half, x चल रहा है जीरो से टू पाई, तो टू एक्स चलेगा जीरो से फोर पाई। नंबर ऑफ सोल्यूशन आप आसानी से बता सकते हैं। एक रोटेशन में चार सोल्यूशन मिलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है दो रोटेशन में आठ सोल्यूशन मिलेंगे, तो एट आंसर आ जाएगा। F x and g x are continuous, eighteen question, continuous function, fog is identity function, g dash b five है, जी बी ए है, then f dash of a. देखिए ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्या कहता है कि एफ एक्स जी एक्स ऐसे कॉन्टिन्यूअस function है कि फॉग आइडेंटिटी function है। एफ ऑफ जी एक्स का आइडेंटिटी function होना ये इंडिकेट कर रहा है कि एफ इनवर्स है जी, जी हाँ, एफ इनवर्स है जी, और एफ इनवर्स जी है तो वो कहता है, अब इसमें तो आपको मैंने डिफरेंशिएशन के वक्त बहुत बढ़िया चीज बताई है कि function में बस इनवर्स वाले केस में ये तीन रिलेशन काम आते हैं, y equals to f x, x equals to g of y, जहां जी एफ का इनवर्स है, और डेरिवेटिव के केस में आपको पता है कि g dash of y is equals to one upon f dash of x. बस ये चीजें पता है तो आप कोई भी ऐसा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो आई थिंक अब मुझे जी डैश बी दिया हुआ है, जी ऑफ बी की वैल्यू दी हुई है, आपको साफ दिख रहा है कि ये रखकर आप आसानी से एफ डैश ऑफ ए निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं जी हाँ। तो चलिए निकाल लेंगे आप। 19 क्वेश्चन की बात करें, 19 क्वेश्चन हमें दिया है sine inverse mod x plus five upon x square plus one, minus infinity से लेके ए और ए से लेके infinity, then a is equals to minus infinity to minus a and a to infinity, then a is equals to क्या कहता है डोमेन। डोमेन तो इसका मतलब क्लियर है कि कुछ नहीं करना है, mod x plus five upon mod x का square plus one, x square को मॉड एक्स का स्क्वायर प्लस वन लिख देता हूं। ये वैल्यू आप सबको पता है साइन इनवर्स में माइनस वन से प्लस वन चलनी चाहिए। वैसे तो मुझे दिख रहा है कि ये माइनस वन से जीरो तो जा ही नहीं सकता, क्यों? क्योंकि ये वैल्यू भी पॉजिटिव है, ये वैल्यू भी पॉजिटिव है, तो माइनस वन से तो ये हमेशा बड़ा है, इसमें कोई डाउट ही नहीं, यहाँ से तो x belongs to r आ जाएगा, क्योंकि ये वैल्यू पॉजिटिव है, माइनस वन से बड़ी होगी। मुझे सिर्फ ये सॉल्व करना है, और ये सॉल्व करने में भी मुझे दिख रहा है डिनोमिनेटर पॉजिटिव है, मल्टीप्लाई कर दूं तो इनइक्वलिटी ये रह जाती है mod x plus five less than equals to mod x square plus one. तो आपके पास मॉड एक्स स्क्वायर, आपके पास क्या आ रहा है, मॉड एक्स स्क्वायर और minus mod x minus four, जी हाँ, ये greater than equals to zero. इसको सॉल्व करना है तो ये अब आपके पास आसानी से सॉल्व करके मॉड एक्स की वैल्यू आएगी, उसको एक्स में कन्वर्ट करके निकाल लेंगे। चलिए, तो ये आप निकाल लेंगे, इसमें कुछ बड़ा नहीं है। ट्वेंटी क्वेश्चन की बात करें तो f of x plus y is equals to f x plus f y, ऐसा कब होता है कि f of x plus y f x plus f y के इक्वल हो जाए, ऐसा कब होता है? ऐसा लीनियर के केस में। मान लीजिए यहां पे कि f x plus y f x और एफ वाई के इक्वल है, तो यदि मैं इस ट्वेंटी क्वेश्चन में देखूं तो क्या कुछ एफ एक्स ऐसा नहीं हो सकता ए एक्स जैसा? देखो आप, यदि एफ एक्स ए एक्स है तो f of a x f of x plus y क्या हो जाएगा, a times of x plus y, यानी a x plus a y, यानी f of x f of y, ये रहा बस। अब इसमें एफ वन की वैल्यू उसने टू दी हुई है आपको, इसका कांस्टेंट ए की वैल्यू आ गई, function आ गया, आगे तो आप सॉल्व कर देंगे, आप समझदार लोग हैं। फिर इसी में ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर function है, आपको पता है, ये तो उसने कह दिया। देन द इक्वेशन हैज, इसके सोल्यूशन, तो ये भी आपको पता है बच्चे, इसमें कुछ नहीं करना है। ये बॉक्स ऑफ एक्स का square plus two box of x minus three बन गया, क्योंकि बॉक्स के अंदर इंटीजर है जो बाहर आ जाता है, वो बाहर आएगा तो two into two four, four minus seven minus three बन गया। अब इसमें आपको दिख रहा है कि भाई ये box of x plus three और box of x minus one, जी हाँ, ये आपके पास बॉक्स ऑफ एक्स की दो वैल्यू आ गई, माइनस थ्री वन, एक्स आप निकाल सकते हैं, कितने सोल्यूशन है आपको दिख रहा है। फिर ये वाला वापस वैसा का वैसा क्वेश्चन जो हमने अभी अभी डिस्कस किया है, f x plus y is equals to f x into f y, यानी कहीं ना कहीं ए पावर एक्स जैसा function है। और यहाँ पे उसने कहा है कि वन से इन्फिनिटी एफ एक्स जो है वो टू दिया हुआ है, y belongs to natural number where n is the set of natural number, then value of this. तो ये तो आई थिंक आप निकाल लेंगे। यहाँ अब बताओ क्या करना होगा, कुछ नहीं, मुझे लगता है कि कोई बड़ा काम है। एक्स वन से लेके इन्फिनिटी चल रहा है एफ एक्स, तो ये एक्चुअली क्या बनेगा, ये बनेगा ना ए, ए पावर एक्स मान लिया मैंने, तो ए स्क्वायर ऐसे चलेगा। इस इनफाइनाइट सीरीज का सम दिया हुआ है तो आपके पास ए की वैल्यू आ गई, आ गया खत्म क्वेश्चन। चलिए ट्वेंटी थर्ड की बात करें, for a suitably chosen real constant a, let a function r be defined by this. Further suppose that any real number x not equals to minus a, fx not equals to minus a, f of fx is equals to x। देखिए f of fx is equals to x, अभी अभी मैंने ऐसा क्वेश्चन आपको यहां बताया है। दो function का कंपोजिट function जो है वो x आने का मतलब है कि वो एक दूसरे के इनवर्स है। यहाँ f का ही f के साथ कंपोजिट function x आ रहा है, इसका मतलब f खुद का ही इनवर्स है, f inverse is equals to f, ठीक। अब आपको दिख रहा है बस इसका इनवर्स निकाल के खुद के इक्वल कर दो आप। F इनवर्स निकालना यानी वही y आपके पास x के टर्म में है, x को y के टर्म में निकालो, f इनवर्स आएगा, दोनों को इक्वल करोगे तो वहां से आपके पास a की वैल्यू आ जाएगी, खत्म हो जाएगा क्वेश्चन। आप आसानी से फिर f माइनस हाफ निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर अगला जो है वो हमें उसने क्या दिया है, देखो आप, suppose that a function R to R satisfies this, वापस वही आ गया एक्सपोनेंशियल, तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है। F1 की वैल्यू थ्री देने का मतलब थ्री पावर एक्स हो गया function, थ्री पावर एक्स हो गया। अब आप ये आसानी से निकाल सकते हैं, ये वापस वही क्या बन गया, जी हाँ। अब आप देखो यहाँ पर वही बन जाएगा, जीपी बन जाएगा, जीपी बन जाएगा, तो सम आपके पास एन टर्म्स का दिया है, एन की वैल्यू निकाल दोगे आप। चलिए, तो ये भी हमारा क्वेश्चन हो जाता है। आगे बढ़ते हैं और अगला हमारा जो है वो क्वेश्चन नंबर 25 वाला, 25 की बात करते हैं। तो ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में है क्या, देखो ये कहता है ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में भाई कि ये वो कहता है R to R f x two x minus one दिया है, R minus one to R g x आपको ये दिया हुआ है, और फॉग जो है उसके क्लासिफिकेशन की बात कर रहा है कि वन वन है, मैनी वन है, ऑन टू है, इन टू है, क्या है। तो ठीक है, एज सच कोई बड़ी, हाँ बड़ी परेशानी तो मुझे लगती नहीं कि यहाँ होगी और आपने कर ही लिया होगा। फॉग की बात कर रहा है तो f of g x, f of g x यानी आपको दिख रहा है two g x minus one, और जी एक्स आपको दिख रहा है कि ये है x minus one by two, जी हाँ, अपॉन आपको x minus one minus one, यानी ये two x minus one upon x minus one minus one, और ये साफ दिखता है कि x plus two upon sorry x, हाँ इवन इफ सिर्फ ये माइनस वन प्लस वन तो कैंसिल ही हो गया, जी हाँ, तो आपके पास x माइनस एक्स तो x upon x minus one आ गया। लीनियर बाय लीनियर हमेशा वन वन होता है, मैंने अभी भी आपको बताया था, पहले भी कई बार बताया हुआ है, तो वन वन तो है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। अब इनटू ऑन टू की बात करें तो इनटू ऑन टू में आपको पता है कि भाई डोमेन देख लिया हमने कि इसमें वन नहीं दे सकते हैं, कोई और परेशानी तो है नहीं, तो वन के अलावा सब ये है। इनटू ऑन टू की बात करें, रेंज निकालनी है। अब रेंज में आपको पता है कि जीरो नहीं मिलेगा, लीनियर अपॉन लीनियर में एक्स के कोफिशिएंट का रेशियो नहीं मिलता है, तो जीरो हमें फाइनली नहीं मिलेगा। लेकिन ये तो बात कर रहा है are to are में, तो are to are में ऑब्वियस सी बात है कि ऑन टू तो नहीं हो सकता, इसका मतलब क्लियर है कि आपको दिख रहा है वन वन इंटू function आ जाएगा। 26 की बात करें तो बोलता है a प्लस अल्फा की वैल्यू वन है, b प्लस बीटा, ये सब इसी साल के क्वेश्चन है, आपने हाँ देखकर ही समझ लिया होगा। B plus beta is equal to two alpha f x plus alpha f of one by x, नहीं ये a है भैया, इसे a कर लो, a f x plus alpha f of one by x b x plus beta by x जो है, देन वैल्यू ऑफ दिस. तो ठीक है, हमें जो रिलेशन दिया हुआ है 26 में वो दिया हुआ है a f x plus alpha f of one by x is equals to b x plus beta by x. अब आपको कुछ नहीं करना, ये x को वन अपॉन एक्स लिख देना है। ये सारे क्वेश्चन तो मैंने आपको याद है कि जो पेपर डिस्कस किए हैं उनमें आपको डिस्कस करके दिए हुए हैं। तो यहाँ x अप्रोचेस टू, हाँ x को हमने क्या कर दिया, वन अपॉन एक्स से रिप्लेस कर दिया, तो ये बन जाएगा आपके पास, ये बनेगा a f of one by x, जी हाँ, और ये बन जाएगा अल्फा एफ एक्स, तो अल्फा एफ एक्स ये क्या होगा, ये बन जाएगा बी वन अपॉन एक्स, ये बन जाएगा बीटा एक्स, तो बीटा एक्स और बी वन अपॉन एक्स। अब आपको कुछ नहीं करना, दोनों को ऐड कर दीजिए तो आपके पास क्या आता है, ए प्लस अल्फा और यहां आ गया f of x plus f of one by x, ये आ गया। यहां पर b प्लस बीटा कॉमन आ जाएगा और आपके पास क्या आ जाएगा, x plus one upon x. अब आपको जिसकी वैल्यू निकालनी है वो साफ साफ दिख रही है, आप आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए 27 की बात करें तो लेट एफ एन एन, हाँ एन बिलोंग्स टू, अच्छा यहाँ पे अब ए और बीटा की वैल्यू जो है वो आप ये a alpha a plus alpha b plus beta का वैल्यू दिया है तो वो एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाएगा। 27 such that fn plus 1 is equals to fn plus fa, n is a natural number and g be any and any arbitrary function, which one of the following statement is not true? वो कहता है 1 1 on 2, कुछ ऑप्शंस गड़बड़ है, is 1 1 if is on 2, किसके ऑन 2 की बात कर रहा है। चलिए ऑप्शंस कुछ गड़बड़ हैं तो वो आप चेक कर लीजिएगा। बस ये आपको साफ साफ देखकर ही समझ में आता है कि एफ एन प्लस वन यदि F N plus F A के इक्वल है तो एफ टू किसके equal, F one plus F A, F three किसके equal, F two plus F A, और उसमें एफ टू को क्या लिखेंगे, F one plus F A, हाँ एफ ए, तो एफ थ्री आ जाएगा आपके पास F one plus two F A, इसी तरह से एफ फोर आ जाएगा, इसी तरह से एफ फाइव आ जाएगा। तो आपको दिख रहा है कि ये सब जो है अलग अलग आएंगे और अलग अलग आएंगे, इसका मतलब क्लियर है कि भाई जब तक एफ ए जीरो नहीं है तो तो अलग अलग है। अब ये अलग अलग है तो इसका मतलब क्लियर है कि ये function जो है वो मैनी वन है, मैनी सॉरी वन वन है, वन वन है, इसका मतलब क्लियर है कि एफ वन वन है, एफ वन वन है तो तो आप अब सारी चीजें ऑप्शन सही जो भी होगा उसको आंसर कर लीजिएगा। ये कुछ ऑप्शंस में हाँ मतलब प्रॉपर नहीं है तो मुझे भी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहे हैं ऑप्शन भी यहाँ क्या था एफ वन वन, क्योंकि खाली वन वन नहीं हो सकता, कुछ और ही था। और यहाँ भी if is on to, F on to की बात कर रहा है शायद, हाँ जी ऑन टू होगा तो फॉग जो है वो वन वन होगा। जी देखिए ऑप्शन जो है वो आप चेक कर लीजिएगा, इसी साल का पेपर है आपके पास होगा, ये फेब्रवरी अटेम्प्ट में ही आया हुआ क्वेश्चन है, मैंने डिस्कस भी किया है। तो वन वन है एफ, बस इतना पता है, इससे आप सारी चीजें कंक्लूड कर सकते हैं। ट्वेंटी एट क्वेश्चन, 28 में क्या कहता है, let x denote the total number of one one function from set A जिसमें तीन एलिमेंट है टू सेट बी जिसमें हाँ फाइव एलिमेंट है, ठीक है। तो वन वन function की बात कर रहा है, सेट ए से जिसमें तीन एलिमेंट है, सेट बी पर जिसमें फाइव एलिमेंट है। तो वन वन के लिए आपको पता है कि यहां से पांच में से तीन एलिमेंट आपको सेलेक्ट करने हैं, जी हाँ।
फाइव सी थ्री, और उन तीन को इन तीन के साथ एसोसिएट करने का तरीका थ्री फैक्टोरियल, ये आ गया वन वन, ठीक है। आप ऐसे भी जा सकते हैं कि पहले के लिए पांच चॉइस है, दूसरे के लिए चार है, तीसरे के लिए तीन है, तो आप ऐसे भी जा सकते हैं, वो एक ही बात है, ये भी तो वही बन गया फाइव पी थ्री। तो यहाँ आप आसानी से, ये तो हो गया एक्स। फिर क्या बात करता है, फिर कहता है and Y denote the total number of one one function from set A to set A cross B. तो भैया ए में तो वही तीन एलिमेंट है, ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट होते हैं वो आपको पता है, ए में तीन है, बी में फाइव है, तो ए क्रॉस बी में फिफ्टीन हो जाएंगे। फिफ्टीन हो जाएंगे तो फिर आपको वही क्या दिख रहा है, fifteen C three into three आ जाएगा, और आसानी से आप एक्स और वाई के बीच में रिलेशन निकाल सकते हैं। फिर ये वाला क्वेश्चन, ये बहुत कॉमन प्रोफाइल है, आपको बताया है। देखो यहाँ पे चेक करनी है, यहाँ ऐसे क्वेश्चंस पे चेक कर लिया, कर लिया करो कि पहले और आखिरी में जो अंदर की एक्स वैल्यूज हैं उनका सम क्या है। यहाँ वन बाई ट्वेंटी या thirty nine by twenty, forty by twenty यानी टू हो रहा है, ये टू हो रहा है, इसका मतलब क्लियर है मेरे बच्चे कि कहीं ना कहीं ये कुछ ऐसा शायद होगा कि एफ एक्स और f of two minus x का सम कांस्टेंट आएगा। जी हाँ, क्योंकि इन दोनों एक्स वैल्यूज जो अंदर रखी हुई हैं function के, इनका सम कितना है टू, और ऐसा ही यहाँ है, पहले और आखिरी का पेयर बनाओगे, सेकंड सेकंड लास्ट का पेयर बनाओगे, टू बाई ट्वेंटी टू के साथ थर्टी एट बाई ट्वेंटी लोगे, उन दोनों का सम फोर्टी बाई ट्वेंटी यानी टू आ गया। तो ultimately f two minus x निकालना है। जैसे आप इस क्वेश्चन में देखोगे तो f x plus f two minus x की वैल्यू वन आ जाती है। एक्स को टू माइनस एक्स रखो, सिंप्लीफाई करो, यहाँ रखो, वन आ जाएगा। इसका मतलब पहले आखिरी का sum one, second second last का सम वन, कुल मिला के वन से लेके थर्टी नाइन, थर्टी नाइन टर्म्स हैं, थर्टी एट के तो पेयर बन जाएंगे, नाइनटीन तो पेयर हो जाएंगे। एक यहाँ पे एफ ट्वेंटी बाय ट्वेंटी, हाँ एफ ट्वेंटी बाई ट्वेंटी अकेला पड़ा रहेगा एफ वन, और एफ वन की वैल्यू तो यहाँ से वन बाई टू दिख रही है, तो आप जो है nineteen plus one by two answer मैं तो देख पा रहा हूँ, यानी thirty nine by two answer आ जाएगा। फिर पी क्यू जो है एक ऑर्डर्ड पेयर है, P and Q are the same distance from the origin. वो कहता है पी और क्यू जो है वो ओरिजिन से सेम डिस्टेंस पर है। Be a relation, then the equivalence class of one comma minus one is the set. ठीक है, ओरिजिन से सेम डिस्टेंस वाले पॉइंट एक्चुअली एक सर्कल पे होंगे जिसका सेंटर ओरिजिन होगा, यानी पी और क्यू एक सर्कल पे लाई कर रहे हैं जिसका सेंटर ओरिजिन है। इसने पी कॉमा क्यू का एक कॉम्बिनेशन वन कॉमा माइनस वन दिया हुआ है। वन कॉमा माइनस वन की ओरिजिन से डिस्टेंस कितनी आ गई, रूट टू। इसका मतलब क्लियर है कि वन कॉमा माइनस वन की ओरिजिन से डिस्टेंस रूट टू आ गई, तो ये वो सर्कल है जिसकी रेडियस रूट टू है। तो रूट टू रेडियस वाला सर्कल आंसर कर दो, x square plus y square is equal to two answer आ जाएगा। ठीक है, फिर थर्टी वन, थर्टी वन में क्या दिया हुआ है, one two three ten f A to A be defined. ये भी इसी साल का क्वेश्चन है। F k is equal to k plus one, k odd है, के इवन है तो के है। Then the number of possible functions g A to A such that gof is एफ। देखिए बड़ा मजेदार क्वेश्चन है ये थर्टी फर्स्ट। वो कहता है जी एफ एक्स जो है मेरे बच्चे वो एफ एक्स के ही इक्वल आना चाहिए। तो ऐसे कितने जी function ए से ए में डिफाइन किए जा सकते हैं, गौर से सुनिएगा। एफ क्या कर रहा है, के जब ऑड है तो एफ के प्लस वन दे रहा है, यदि के ऑड है तो के प्लस वन इवन होगा, फिर के इवन है तो एफ के ही दे रहा है, यानी इवन के केस में इवन दे रहा है, ऑड के केस में वन ऐड करके इवन दे रहा है, यानी अल्टीमेटली एफ की रेंज में सिर्फ इवन नंबर है। एफ की रेंज में सिर्फ क्या आएंगे, इवन नंबर। और इवन नंबर भी देखो कैसे कि मेरे बच्चे यहाँ वन और टू दोनों के लिए ये वैल्यू टू देगा, थ्री और फोर दोनों के लिए फोर देगा। तो इसका मतलब क्लियर है कि एफ जो है वो सिर्फ इवन वैल्यू दे रहा है और दो एक्स वैल्यूज के लिए एक वाई वैल्यू दे रहा है। अब ये एफ आपने जी को दिया है, अब होगा क्या कि जी को मिलेंगे यहां पे इवन नंबर। वो कहता है कि जब ये वैल्यू, क्योंकि एफ क्या होगा इवन, वो कहता है कि जब जी इवन हो, जी को आप इवन दो तो जो दे रहे हो वही मिल जाए। यही है ना, आप देखो ना, ये यही कह रहा है कि आपने एक्स को वन दिया, एक्स को वन दिया, एफ को, एफ ने क्या दिया जी को, एफ ने सिंपली जी को टू दिया, इसने टू पर वापस टू दे दिया, यही कह रहा है। फोर, फोर पे फोर देगा, सिक्स पे सिक्स देगा, यही तो कह रहा है। तो इवन पर ये एक आइडेंटिटी function होना चाहिए, टू पे टू दे, किसके टू पर, एफ टू पर। ध्यान दीजिएगा, एफ जब टू होगा तब ये टू दे, एफ फोर हो तो ये फोर दे, यानी जी का इनपुट टू हो तो टू दे, फोर हो तो फोर दे, सिक्स हो तो सिक्स दे, टेन हो तो टेन दे, इवन पे इवन नंबर वही देना चाहिए। ऑड के केस में फ्री हो, वो कहता है जी को वन दो, परेशानी नहीं है, वन दोगे तो कुछ भी, आप जी को जब वन दे रहे हो तब वो कुछ भी दे सकता है, हमें उससे मतलब ही नहीं है। वो सिर्फ इस केस में हमें एफ एक्स के इक्वल चाहिए, यानी इवन के केस में उसी नंबर के इक्वल चाहिए, बाकी ऑड में वो कैसा भी हो। तो इसका मतलब क्लियर है, जी को मैं क्या कर सकता हूं, वन के केस में मेरे पास दस चॉइस है, वन से लेकर टेन किसी के साथ भी एसोसिएट कर सकता हूं। थ्री के लिए फिर दस चॉइस है, किसी के साथ भी एसोसिएट कर सकते हैं, यानी जी वन की वैल्यू वन होगी तो भी चलेगा, जी वन फाइव होगा तो भी चलेगा, जी वन टेन होगा तो भी चलेगा, जी थ्री टेन होगा, जी थ्री हाँ वन होगा, जी थ्री सेवन होगा, चलेगा, कोई दिक्कत ही नहीं। यानी सारे जो पांच ऑड नंबर हैं सबके लिए आपके पास दस दस चॉइस हैं। निकल गया आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है बच्चे thirty two, sine inverse x g x आपको बोला है ये, और जी ऑफ टू जो है उसमें कहता है कि लिमिट की वैल्यू है एक्स अप्रोचेस टू टू, हाँ टू पे जी एक्स की, तो ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। क्या कह रहा है, अब इसमें जी एक्स डिफाइन कर लो, सबसे बस आसान तो यही है। जी एक्स मेरे बच्चे क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक है, जिसका एक फैक्टर मुझे कॉमन दिख रहा है, ये actually x plus one into x minus two बनता है। इसमें भी देखो तो एक्स माइनस टू एक फैक्टर है, X minus two एक फैक्टर है और टू एक्स प्लस थ्री एक फैक्टर है। देखो आप, तो यहाँ पे आपके पास ये minus four x plus three x minus x बिल्कुल ठीक है, यही है। ये वाला फैक्टर कैंसिल हो गया। आपके पास जी एक्स अल्टीमेटली क्या रह गया, x plus one upon two x plus three. तो अब मुझे दिख रहा है जी की डोमेन में एक तो टू नहीं है और एक माइनस थ्री बाई टू नहीं है, लेकिन जी को उसने टू पर अलग से डिफाइन किया हुआ है। तो अब यदि हम जी एक्स को एग्जैक्ट डिफाइन करें तो कुछ ऐसा है कि ये x plus one upon two x plus three है जब भी x to नहीं है, और टू पर लिमिट की वैल्यू कितनी आ रही है इस पर, टू पर इस पर लिमिट की वैल्यू आपके पास देखिए थ्री अपॉन सेवन आ रही है, तो थ्री बाय सेवन है। कब, जब x to है, यही तो कह रहा है वो जी। इसका मतलब जी के डोमेन में सिर्फ एक ही पॉइंट नहीं है माइनस थ्री बाय टू, बाकी सब जगह वो डिफाइन है। अब साइन इनवर्स, हाँ अब क्या कह रहे हैं कि function for x domain of f g x, यानी एफ जी एक्स का डोमेन चाहिए। तो अब आपको दिख रहा है कि एफ जी एक्स में अब ये जी एक्स आप दे रहे हो साइन इनवर्स को, तो एक्चुअली एफ जे, हाँ एफ जी एक्स हो साइन इनवर्स जी एक्स बनेगा ना, बिल्कुल बनेगा। तो यहाँ इसकी डोमेन का मतलब जी एक्स कहां से कहां तक लाई करना चाहिए, माइनस वन से प्लस वन लाई करना चाहिए। इसको माइनस वन से प्लस वन में लाई करा के आप आसानी से डोमेन निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर थर्टी थ्री, थर्टी थ्री में अच्छा ये गड़बड़ है भाई, साइन टू एक्स और कॉस टू एक्स नहीं है, ये साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो 81 पावर साइन स्क्वायर एक्स और 81 पावर कॉस स्क्वायर एक्स, आपको पता है कि क्या करना है, इस कॉस स्क्वायर को आप 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स लिखो और अब ये बन जाएगा 81 पावर साइन स्क्वायर एक्स और यहाँ पे 81 upon 81 power sine square x. तो 81 पावर साइन स्क्वायर एक्स को t लोगे तो t plus 81 by T बन जाएगा, t में क्वाड्रेटिक बन गया, सॉल्व करके वैल्यू निकाल सकते हैं। द इनवर्स वाइज, इनवर्स निकालना है इसका, ओहो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं आपको दिख रहा है। हाँ क्या करना है, लॉग लेना है बेस फाइव पर, तो log x is equals to log five आ गया, log y to the base five आ गया, और फिर एक हाँ बात और लॉग ले लीजिए तो आपके पास आसानी से यहाँ एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट कर दीजिए तो आपके पास दिख रहा है फाइनली ई पावर, आपको देखो ये फाइव पर है, ये लॉग एक्स बेस फाइव, तो यहाँ से एक्स निकालना है ना, तो देखो हमने क्या किया, इसको लॉग में बदला, तो log x is equals to log y to the base five, अब x आ जाएगा यहाँ से इनवर्स आ जाएगा आपके पास। Thirty fifth, the real valued function cos inverse, ये साफ साफ दिख रहा है x minus box of x, यानी फ्रैक्शनल पार्ट x की बात कर रहा है, स्क्वायर रूट के अंदर fractional part, fractional part negative तो होता ही नहीं है, लेकिन नीचे रखा हुआ है इसलिए जीरो नहीं होना चाहिए, यानी x इंटीजर नहीं होना चाहिए। तो माइनस वन से वन कॉस इनवर्स कह रहा है और उसमें भी इंटीजर इसने बाहर कर दिए, तो इसका मतलब आपको दिख रहा है डोमेन क्या हो जाएगी, डोमेन हो जाएगी ओपन माइनस वन से ओपन वन एक्सेप्ट जीरो। जी हाँ, इंटीजर भाई हाँ माइनस बाहर करने हैं। ऑल रियल्स कहता है x belongs to, is defined for x belongs to, कुल मिला के आपको दिख रहा है मिल गया। और ऑल नॉन नेगेटिव हाँ non integers except the interval, ठीक है, फिर all real except the interval, ठीक है। फिर ऑल रियल एक्सेप्ट इंटीजर्स, बिल्कुल सही है। तो क्या कह रहा है आपको समझ में आ रहा है, इस इंटरवल में इंटीजर छोड़ के हमारा आंसर होगा, बाकी किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर इफ द function 36 में एफ एक्स दिया है square root of x, g x दिया है square root of one minus x, then वे हाँ what is the common domain, किसका, f plus g, f minus g common domain. F plus g में क्या होगा, दोनों की डोमेन का इंटरसेक्शन, एफ माइनस जी में भी दोनों की डोमेन का इंटरसेक्शन, एफ इंटू जी में भी दोनों की डोमेन का इंटरसेक्शन, जी माइनस एफ में भी दोनों की डोमेन का इंटरसेक्शन। आपको ये सारी चीजें पता है। F x upon g x में क्या ध्यान रखना है, f x upon g x में जी एक्स जीरो नहीं होना चाहिए, यानी एक्स इक्वल्स टू वन नहीं होना चाहिए, बाकी सब चलेगा। ये सारा आप निकाल सकते हैं। 37 we defined fx is equals to x minus 2 upon x minus 3, r to r be given as gx is equals to 2x minus 3, ठीक है, fx ये दिया हुआ है। फिर बोलता है f inverse x plus g inverse x की वैल्यू थर्टीन बाई टू। अब इसमें f इनवर्स x और g इनवर्स x की वैल्यू, हाँ f inverse x g inverse x दोनों function निकालो, यहां रख दो, एक क्वाड्रेटिक बनता हुआ दिख रहा है मुझे तो, क्योंकि इसका इनवर्स लीनियर अपॉन लीनियर ही आएगा, इसका इनवर्स लीनियर आएगा। जब आप यहां रखोगे तो आपके पास x में क्वाड्रेटिक होगा, वैल्यू निकालें आपको आंसर मिल जाएगा। बस ध्यान रखना क्वाड्रेटिक निकालते वक्त कि डोमेन में x वैल्यू ना हो, आपको ध्यान रखना है, ऐसा कोई x अलाउ नहीं करना है सोल्यूशन में जो डोमेन में ही ना हो, तो डोमेन का ध्यान रखते हुए आंसर कर दो, ठीक है। तो ये हो गया आपका function की।